अयोध्या राम मंदिर तक कैसे पहुँचें? अयोध्या अंतरराष्ट्रिय हवाई अड्डा, जिसे आधिकारिक तौर पर मर्यादा पुरुशोत्तम श्री राम अंतरराष्ट्रिय हवाई अड्डे के रूप में जाना जाता है, एक आगामी अंतरराष्ट्रिय हवाई अड्डा है, जिसे भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में अयोध्या और फैजाबाद शहरों की सेवा के लिए डिजाइन किया गया है, यह हवाई अड्डा फैजाबाद से लगभग 805 किलो मीटर दूर है, यह अयोध्या जिले के नाका में NH 27 और NH 330 के निकट स्थित है, 2021 में भगवान श्री राम के सम्मान में हवाई अड्डे का नाम बदल दिया गया था, हवाई अड्डे का उद्घाटन प्रधान मंत्री द्वारा किया गया है, 30 दिसंबर 203 को नरेंद्र मोदी, उडान संचालन 10 जन्वरी 2024 से शुरू होने की उम्मीद है, लखनव में चरण सिंह अंतरराष्ट्रिय हवाई अड्डा, जो अयोध्या से लगभग 135 किलोमीटर दूर है, भी एक अच्छा विकल्प हो सकता है, कोई टैक्सी किराय पर ले सकता है या बस ले सकता है अयोध्या के लिए, अयोध्या सडक, रेल मार्ग से भी अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है, भारत के उत्तर प्रदेश के अयोध्या शेहर में स्थित, अयोध्या जंक्षन, रेलवे स्टेशन, इस क्षेत्र की सेवा करने वाला एक प्रमुख रेलवे केंद्र है, अयोध्या के भीतर, ये दो प्रमुख रेलवे जंक्षनों में से एक है, दूसरा फैजाबाद जंक्षन है, जो भारत के प्रमुख शेहरों से अच्छी तरह जुड़ा हुआ है, आप दिल्ली, मुंबई, कोलकाता या अन्य प्रमुख शेहरों से अयोध्या के लिए ट्रेन ले सकते हैं, रेलवे स्टेशन से आप टैक्सी किराए पर ले सकते हैं या मंदिर तक स्थानिय बस ले सकते हैं, अयोध्या, सडक मार्ग द्वारा उत्तर प्रदेश के प्रमुख शेहरों से भी जुड़ा हुआ है, आप लखनव, वारांसी या अन्य प्रमुख शेहरों से अयोध्या के लिए बस ले सकते हैं या टैक्सी किराए पर ले सकते हैं, अयोध्या के लिए आगे और इंफॉर्मेशन लेना हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज